नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे, खुश होंगे और अपना अपना ध्यान रख रहे होंगे। बच्चों, हमारा रीडिंग अभियान चल रहा है, उसके अंतर्गत आज हम अपनी हिंदी की कार्यपत्रिका करने वाले हैं, जिसकी क्रम संख्या है सात। तिथि है 24 जनवरी 2022। हमारा दूसरा सप्ताह चल रहा है बच्चों, और थीम है मानवता। यहाँ पर अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पर अपनी शिक्षिका का नाम लिखेंगे। चलिए बच्चों शुरू करते हैं। आइए बच्चों, कहानियों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए नीचे दी गई चित्रात्मक कहानी को ध्यान से देखते हैं और चित्रों की मदद से उसे पूरा करते हैं। तो नीचे जो चित्र आपको दिए गए हैं, ठीक है, इन कहानी को हमें आगे बढ़ाना है, ठीक है। देखिए चित्र में आपको गधा और घोड़ा दिख रहे हैं। आगे इसके सामने एक वाक्य भी लिखा है, महेश के पास एक गधा और एक घोड़ा था, ठीक है। नंबर दो, महेश ने एक दिन खालिस्तान की पीठ पर सामान की भारी पोटली लाद दी। लाद का मतलब होता है रखना, ठीक है। जब सामान उनकी पीठ पर भर दिया जाता है, ढो दिया जाता है, उसे लादना कहते हैं। ओके, तो महेश ने एक दिन, तो ये कौन दिख रहा है चित्र में हमें? गधा। महेश ने एक दिन गधे की पीठ पर सामान की भारी पोटली लाद दी, परंतु उसने घोड़े की पीठ पर कुछ नहीं। अब यहाँ पर आप देखिए घोड़े की पीठ पर कुछ है क्या? कोई भी सामान नहीं है, तो इसमें सेंटेंस वाक्य हमारा क्या आएगा? परंतु उसने घोड़े की पीठ पर कुछ नहीं लादा। हमने अभी पढ़ा लादने का मतलब क्या होता है? सामान रखना। और बाजार की ओर निकल पड़ा। आगे देखिए क्या होता है। रास्ते में गधे ने घोड़े को कहा, भाई मेरी पीठ पर बहुत भारी खालिस्तान है। तो बहुत भारी क्या है उसकी पीठ पर? बहुत भारी सामान है, ठीक है। क्या तुम मेरी थोड़ी मदद कर सकते हो? अब गधा बेचारा बहुत वजन बर्दाश्त कर रहा था। उसने कहा कि घोड़े, उसने घोड़े से रिक्वेस्ट की कि भाई मेरी पीठ पर बहुत सारा भारी सामान है, क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो? तो फिर क्या हुआ आगे? ने खालिस्तान ने मना कर दिया। तो किसने मना किया? घोड़े ने मना कर दिया। कुछ दूर चलने के बाद गधा बोझ से नीचे गिर गया। आगे क्या हुआ? महेश ने उसे उठाया और उसकी पीठ से बोझ हटाकर घोड़े की पीठ पर लाद दिया, ठीक है। अब उसने क्या किया? जब घोड़ा गिर गया, गधा गिर गया वजन से, तो उसने सारा का सारा सामान उसकी पीठ से उतारकर घोड़े की पीठ पर लाद दिया। आगे क्या हुआ? अब घोड़ा पछताने लगा और उसने सोचा कि काश मैं पहले ही गधे की बात मानकर आधा बोझ ले लेता तो मुझे पूरा बोझ लादकर बाजार तक नहीं जाना पड़ता।
क्या आप देख रहे हैं कि किसने रिक्वेस्ट की थी? गधे ने रिक्वेस्ट की थी कि प्लीज़ मेरा थोड़ा सा सामान ले लो आ, मेरे पीठ पर बहुत वज़न हो गया है। लेकिन घोड़े ने क्या किया? उसे मना कर दिया कि नहीं नहीं मैं नहीं करने वाला तुम्हारी मदद। लेकिन बाद में जब गधा बोझ से नीचे गिर गया तो मालिक ने क्या किया? महेश ने सारा का सारा सामान घोड़े की पीठ पर लाद दिया। अब घोड़ा पछता रहा था कि काश अगर मैंने पहले उसकी मदद कर दी होती तो मुझे इतना सारा सामान लेकर नहीं जाना पड़ता, क्योंकि अगर वो पहले ही मदद कर देता तो आधा आधा सामान लेकर जाता, लेकिन बाद में उसे सारा सामान लेकर जाना पड़ा। तो बताओ बच्चों, कहानी कैसी लगी? बताइए आपको कहानी कैसी लगी? अच्छी लगी ना? आइए इस कहानी को शीर्षक देकर अपने शब्दों में लिखते हैं और परिवार के सभी सदस्यों को पढ़कर सुनाते हैं। अब आपको क्या करना है? इस कहानी को शीर्षक देना है। शीर्षक मतलब जिस वो ऐसे शब्द बताइए जिसके आसपास कहानी घूम रही हो, ठीक है? और अपने शब्दों में लिखते हुए परिवार के सभी सदस्यों को पढ़कर सुनाइए। तो इसका शीर्षक हम क्या लिख सकते हैं? कहानी पूरी पूरी किसके इर्द गिर्द घूम रही है? गड़े गधे और घोड़े के इर्द गिर्द। तो हम कहानी का शीर्षक लिख सकते हैं, गधा और घोड़ा। आप कुछ और सोचकर भी लिख सकते हैं, ठीक है? आगे है, जानवर हमारा बोझ ढोते हैं और रोज की दिनचर्या में हमारी मदद करते हैं। आइए बोझा ढोकर हमारी मदद करने वाले किन्हीं दो जानवरों के चित्र बनाकर उनके बारे में दो पंक्तियाँ लिखिए, ठीक है? तो अब आपको क्या करना है, आपको बताना है कि ऐसे कौन से दो जानवर है जो कि वजन ढोकर, ठीक है, सामान ढोकर हमारी मदद करते हैं और आपको उनके दो, उन दोनों के बारे में दो दो पंक्तियाँ भी लिखनी है, ठीक है, और उनके चित्र भी बनाने हैं। तो देखिए कौन से दो जानवर हो गए, गधा और घोड़ा। दोनों की कहानियाँ आपने अभी पढ़ी है, ठीक है, दोनों हमारी सामान ढोने में मदद करते हैं। तो आप इन दोनों का चित्र बनाइए, ठीक है, इनके नाम लिखिए और इनकी विशेषताएँ लिखिए, ठीक है, इनका रंग कैसा होता है, ठीक है, और ये हमारे किस काम आते हैं, और दोनों की चार चार टांगें होती हैं। आप ऐसी कुछ ऐसे इन दो, इनके बारे में दो वाक्य लिख सकते हैं, जैसे घोड़े की विशेषता बताई जाए तो घोड़ा बहुत तेज़ भागता है, ठीक है, तो ये सब आप लिख सकते हैं इनके बारे में। और कोई और पंक्तियाँ आपके ध्यान में आए तो आप वो भी लिख सकते हैं। अभिभावकों के लिए सुझाव, बच्चों को बताइए कि लगातार पढ़ने की आदत हमारी एकाग्रता में सुधार से हमारी एकाग्रता में सुधार होता है। तो बच्चों को बताना कि अगर हम लगातार पढ़ते रहेंगे, ठीक है, ध्यान से पढ़ेंगे, तो हमारी जो ध्यान देने की क्षमता है, ठीक है, एकाग्रता है, कंसंट्रेशन पावर है, उसका विकास होता है। तो बच्चों ये थी हमारी आज की worksheet जिसमें हमने एक कहानी पढ़ी, ठीक है। आप इसे अच्छे से करेंगे और इसे सॉल्व करके, इसे क्वेश्चन आंसर करके आप ग्रुप में भेज दीजिएगा, ठीक है बच्चों। Thank you.